सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन की सभी वीडियोस या फिर जो भी आपको वीडियोस डालना है अपने laptop के अंदर, वो आप कैसे डाल सकते हो अपनी वीडियोस जो कि आपके फ़ोन के अंदर है बिना किसी एप्लीकेशन के आप ये कैसे कर सकते हो, वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, ले चलता हूँ अपने laptop के स्क्रीन पर, वहाँ पर आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा देता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, जैसे कि भी आप देख सकते हो मैं laptop के स्क्रीन पे आ चुका हूं और अभी यहां पर आने के बाद अब आपको बता देता हूं कि आपके अगर फ़ोन के अंदर कोई वीडियो है उसको अगर आप लेना चाहते हो अपने laptop के अंदर तो कैसे ले सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले अब आपको क्या करना है, अपने कंप्यूटर के अंदर आना है, ठीक है। कंप्यूटर के अंदर आओगे, उसके बाद इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर भी आप देख सकते हो मेरे में एक डिवाइस दिखा रहा है वीवो उन्नीस सौ इक्यावन। तो ये कैसे दिखा रहा है वो भी मैं बता देता हूँ। तो इसके लिए आप आपका जो चार्जर है, जो आपका अडेप्टर है, उसी के साथ एक डाटा केबल भी होगा। तो आपको वो डाटा केबल लेना है और एक अपने कनेक्ट करना है जो यूएसबी पोर्ट है आपके laptop का उसके अंदर, और एक अपने फ़ोन के अंदर चार्जिंग जैक जो होता है उसके अंदर कनेक्ट कर लेना है। जैसे आप कनेक्ट करते हो उसके बाद यहाँ पर आपका ये डिवाइस दिखाएगा और आपके फ़ोन पे एक पॉपअप जाएगा नोटिफिकेशन बार में, वहाँ पर आपको परमिशन देना होगा इसको फाइल्स की, ठीक है। आपको फ़ोटोज़ की या नहीं देना, आपको यहाँ पर फाइल्स की देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पर एसडी कार्ड भी दिखाएगा आपका और इंटरनल स्टोरेज जो होता है फ़ोन का वो भी दिखाएगा। तो अभी हम चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। इसके अंदर आने के बाद फिर आपको उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां पर आपकी वो वीडियो है जिसको आप अपने laptop के अंदर लेना चाहते हो। तो यहाँ पर चलिए हम अब अपना वो फोल्डर ढूंढ लेते हैं कहाँ पर है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं सीडीएम के अंदर जाता हूँ, इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर भी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये ओपन होना स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर हमें थोड़ा वेट करना होगा, पूरा लोड होता है। अभी ये लोड हो चुका है। उसके बाद अब हम देखते हैं किस फोल्डर के अंदर हमारी वो वीडियो है। तो यहाँ पर ओपन कैमरा के अंदर हम जाते हैं, यहाँ से कोई एक वीडियो उठा लेते हैं जिसको हम अपने laptop के अंदर लेना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देखते हो बहुत सारी वीडियोज़ हैं जो जो कि अभी लोड हो रही हैं। तो जैसे ये लोड होती है उसके बाद फिर अभी मैं आपको बता रहा हूँ, तो अभी ये लोड होने में थोड़ा समय लगेगा, ये बहुत सारी वीडियोज़ हैं। तो यहाँ पर सारे लोड हो जाने देते हैं हम इनको अच्छी तरीके से। तो ये अभी लोड हो गई हैं सारी की सारी। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर फॉर एग्जांपल जो भी आपको वीडियो आपको लेना हो, जिसे भी आप अपने यहाँ पर डालना चाहते हो, laptop के अंदर लेना चाहते हो, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि ये पचपन एम बी वाला जो वीडियो है इसको मुझे लेना है, तो आपको राइट क्लिक करना है अपने माउस का और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है कॉपी, कट और पेस्ट। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से कट के ऊपर क्लिक नहीं करना है। कट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन से डिलीट हो जाएगा, सिर्फ आपके laptop में रह जाएगा जब आप laptop में पेस्ट करोगे उसके बाद। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद अब आपको यहाँ से बैक आ जाना है। यहाँ से आप बैक आ जाइए अपने इस फोल्डर से, आपको फिर से वहीं पर आना है अपने कंप्यूटर के अंदर। यहाँ से आपको बैक आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद अब आप, आप जिस भी स्टोरेज के अंदर या फिर जिस भी डिस्क के अंदर आप ये वीडियो रखना चाहते हो उसके अंदर आपको आना है। माई डाटा के अंदर मैं आता हूँ और इसको ओपन कर लेता हूँ।
ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं आ जाता हूँ न्यू फोल्डर के अंदर। न्यू फोल्डर के अंदर आने के बाद फिर यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मेरी सारी वीडियोज़ है तो यहीं पर मैं इसको भी पेस्ट करता हूँ। तो यहाँ पर आप देखोगे पेस्ट करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर जैसे हमने राइट क्लिक करके इसको हमने कॉपी किया था तो इसी तरीके से राइट क्लिक करके यहाँ पर हमें इसे पेस्ट कर देना है। जैसे हम पेस्ट करेंगे तो यहाँ पर पेस्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा समय लगेगा और उसके बाद हमारा जो वीडियो है वो यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा हमारे laptop के अंदर। और अभी आप देख सकते हो ये पेस्ट हो चुका है। यहाँ पर हमारा वीडियो जो है कि आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहा हमारा वीडियो जो अभी हमने पेस्ट किया है, ये वाला जो भी नया वीडियो इसके अंदर आया है। तो इस तरीके से जो है कि आप अपने laptop के अंदर आपकी जो फ़ोन की वीडियोस हैं वो ले सकते हो बहुत ही आसान तरीके से, ठीक है। और इसके बाद जैसे आपका जो डाटा केबल होता है उसी से ये सारा काम हो जाएगा बिना किसी एप्लीकेशन, आपको कोई भी एप्लीकेशन नहीं इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन में या फिर laptop में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके।